हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है प्लास्टिक प्रदूषण। आप जानते हैं प्लास्टिक क्या होता है, है ना? प्लास्टिक प्रदूषण यानी प्लास्टिक से होने वाले प्रदूषण के बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं। इस पाठ में यह बताया गया है कि हम प्लास्टिक से बनी वस्तुओं का प्रयोग ना करें। प्लास्टिक से बनी वस्तुएं, विशेषकर पॉलीथीन की थैलियां, काफ़ी मात्रा में प्रचलन है। प्लास्टिक के प्रयोग से दिन प्रतिदिन धरती पर प्रदूषण बढ़ता जा रहा है और इससे खेतीबाड़ी को भी बहुत नुकसान पहुंच रहा है। बच्चों, इस बैल को ध्यान से देखो, यह बैल मर गया है। डॉक्टर का कहना है इसकी मृत्यु कूड़े कचरे में पड़ी पॉलीथीन की थैलियां खाने से हुई है। इसके जिम्मेदार हम और आप हैं। हम खरीदारी करते समय सामान पॉलीथीन की थैलियों में लेते हैं और फिर सामान निकालकर थैलियां इधर-उधर फेंक देते हैं। जानवर घास आदि के साथ इन थैलियों को भी खा जाते हैं। इसका परिणाम यह होता है कि उन्हें अपनी जान तक गंवानी पड़ती है। बच्चों, हम क्या करते हैं, हम जब भी सामान खरीदते हैं, है ना, हम थैलियों में सामान खरीदते हैं, प्लास्टिक की थैलियों में। हमें प्लास्टिक की थैलियों में सामान नहीं लेना चाहिए। अगर हम लेते भी हैं तो हमें इधर-उधर उनको नहीं फेंकना चाहिए। अब जानवर बेचारा, उसको तो नहीं पता ना कि वो क्या खा रहा है, वो जब वो घास खा रहा है या वो थैली खा रहा है, वो जब भी कुछ उसको लगता है कि कुछ खाने की चीज़ है इसके अंदर, और वो खाने की चीज़ समझकर थैली भी खा जाता है। और प्लास्टिक स्वास्थ्य के लिए बहुत बहुत नुकसानदायक है, उससे कैंसर तक हो सकता है। तो बेचारे उन जानवरों को अपनी जान तक गंवानी पड़ती है। पॉलीथीन या प्लास्टिक की सबसे बड़ी कमी यह है कि यह प्राकृतिक रूप से नष्ट नहीं होते। इस कारण प्लास्टिक द्वारा उत्पन्न प्रदूषण की समस्या आज के युग में विकराल रूप धारण कर चुकी है। यह हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक है। हानिकारक का अर्थ होता है बच्चों नुकसानदायक, और पर्यावरण प्रदूषण का सबसे प्रमुख कारण है। प्लास्टिक की बेटा सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम है वो ये है कि वो खुद से डिल्यूट नहीं होती है, वो प्राकृतिक रूप से नष्ट नहीं होती है और आज के समय में प्रदूषण का सबसे मेन कारण है।
पहले जब हम बाजार में सामान खरीदने के लिए जाते थे तो हमें कागज़ के थैले थैलियों में सामान मिलता था, लेकिन आज दूध की थैली से लेकर सब्जी तक के लिए प्लास्टिक की थैली का प्रयोग किया जा रहा है। घरों, दुकानों, कार्यालयों सभी जगह दैनिक उपयोग की वस्तुओं में प्लास्टिक का ही बोलबाला है। पीतल, तांबे जैसी धातुओं के दाम इतने ऊंचे हैं, यानी इतने महंगे हैं ये धातुएं कि उनसे बने सामान को हर वर्ग के लोग नहीं खरीद सकते। प्लास्टिक से बने सामान सस्ते होते हैं, इसीलिए सभी इनका उपयोग करने लगे हैं। आज प्लास्टिक से बनी वस्तुओं की गिनती करना असंभव है। असंभव यानी संभव नहीं है, इम्पॉसिबल है। यह बात सच है कि प्लास्टिक के प्रचलन से हमारे जीवन में सुगमता आई है। सुगमता यानी सरलता। लेकिन इसकी कमियों को नकारा नहीं जा सकता। खेतों में मिट्टी के अंदर अगर पॉलीथीन दब जाती है तो बीज का अंकुर ऊपर नहीं निकल पाता। बच्चों, जब हम सामान खरीदने जाते हैं, पहले क्या होता था, कागज़ की थैलियों में सामान मिलता था, लेकिन अब क्या होता है, प्लास्टिक में मिलता है। इवन हमारे लंच बॉक्सेस भी होते हैं, वो भी प्लास्टिक के होते हैं। वाटर बॉटल्स होती हैं हमारी, वो भी हम प्लास्टिक की कैरी करना ज़्यादा हम इजी समझते हैं। क्यों? क्योंकि वो हल्की होती है, कहीं भी, भी हम उसको यूज़ कर सकते हैं। और जो तांबा होता है वो थोड़ा हैवी होता है और महंगा भी होता है। वो बात अलग है कि तांबे का पानी हमारे सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, लेकिन भारी होने के कारण हम उसको यूज़ नहीं करते हैं, है ना। प्लास्टिक के कारखाने बड़ी मात्रा में प्रदूषण फैलाते हैं। यदि समय रहते इस समस्या के प्रति जागरूक नहीं होंगे तो हमारा जीवन ही खतरे में पड़ जाएगा। बच्चों, जो प्लास्टिक के जो कारखाने होते हैं, यानी फैक्ट्रियां जो प्लास्टिक की होती हैं, वो इतना प्रदूषण फैलाती हैं, इतना धुआं फैलाती हैं कि हमारा जीवन खतरे में पड़ सकता है अगर हमने समय रहते इस पे ध्यान नहीं दिया तो। इस प्रदूषण को दूर करने के लिए हमें ही पहल करनी होगी। जब भी हम कोई सामान खरीदने जाएं तो अपने साथ कपड़े या जूट का थैला अवश्य ले जाएं। ज़रूरत पड़ने पर कागज़ के थैली थैलियों का उपयोग करने के बाद उसे इधर-उधर ना फेंकें। जनता को अपने ढंग से इसमें सहयोग देना चाहिए, तभी हम लोग प्लास्टिक द्वारा उत्पन्न प्रदूषण की काली छाया से बच सकते हैं। बच्चों, आओ आज हम सब मिलकर संकल्प करें कि हम प्लास्टिक से बनी वस्तुओं का प्रयोग नहीं करेंगे। बच्चों, इस पाठ से हमें क्या शिक्षा प्राप्त होती है? इस पाठ से हमें यह शिक्षा प्राप्त होती है कि हमें प्लास्टिक का प्रयोग नहीं करना चाहिए। ये हमारे प्रकृति के लिए, हमारे स्वास्थ्य के लिए और हमारे आसपास जो जीव जंतु हैं उनके स्वास्थ्य के लिए भी बेहद नुकसानदायक है, बेहद हानिकारक है। तो बच्चों, हम संकल्प करें कि हम जब भी मार्केट जाएं, जब भी हम सामान खरीदने जाएं तो अपने संग अपना थैला अवश्य लेकर जाएंगे।
ठीक है बच्चों, बाकी इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिए।